हेलो बच्चों, आज हम करेंगे चौथी कक्षा की पर्यावरण अध्ययन की वर्कशीट। सप्ताह नंबर है चौदह और पाठ का नाम है कैसे कैसे बदले घर। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, तुम्हारा घर किन किन चीज़ों से बना है? उत्तर है, मेरा घर ईंट, सीमेंट, लोहा, लकड़ी आदि से बना है। अगला प्रश्न, क्या तुम्हारे घर में टॉयलेट है? उसे कौन साफ करता है? इसका उत्तर है हाँ, मेरे घर में टॉयलेट है, उसे मम्मी या पापा साफ करते हैं। चलिए आगे करते हैं। निम्न वाक्यों को पढ़कर सही वाक्य के सामने सही का तथा गलत के सामने गलत का निशान लगाइए। आधुनिक समय में ज़्यादातर लोग मिट्टी के चूल्हे का उपयोग करते हैं। आधुनिक समय यानी अभी का समय, अभी के समय मिट्टी के चूल्हे का उपयोग नहीं करते हैं, कम लोग करते हैं। अगला, पुराने समय में घरों की सफाई के लिए फर्श पर मिट्टी का लेप किया जाता था, यह बात सही है। अगला, लोहे और सीमेंट का उपयोग कर पक्की छत बनाई जाती है, यह बात भी बिल्कुल सही है। कच्ची ईंटों से बनी दीवार को मिट्टी से लीपना पड़ता है, सही। अब शहरों में बड़ी-बड़ी इमारतों में लोग रहते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। अगला करते हैं। नीचे दिए गए चित्र को देखिए और बताइए कि विभिन्न लोग किस किस तरह का कार्य कर रहे हैं, वे किन औजारों का इस्तेमाल कर रहे हैं। नीचे दी गई तालिका में भरिए। चित्र देख लीजिए बच्चों, यहाँ पर कुछ लोग अपना अपना काम कर रहे हैं और इस इमारत को बना रहे हैं। लिखते हैं, काम यहाँ लिखा है हमने, औजार इसके नीचे और काम करने वाले व्यक्ति को क्या बुलाया जाता है। चलिए पढ़ते हैं। काम है सीमेंट और रेत मिलाना, ये है फावड़े का काम और कौन करता है, मजदूर करते हैं। चिनाई करना, ये करनी से किया जाता है और इनको राजमिस्त्री कहा जाता है। काम है बिजली का काम, पेचकस से कर रहे हैं और यह काम करने वाले को इलेक्ट्रीशियन बोला जाता है। नल और पाइप का काम, इसमें औजार का इस्तेमाल होता है रिंच और यह काम करने वाले को प्लम्बर कहा जाता है। आगे करते हैं। नीचे दिए गए चित्र में घर के विभिन्न भागों को नामांकित कीजिए। देखिए, यह है छत, यह है खिड़की, दरवाज़ा, दीवार और रोशनदान। अब हमारी वर्कशीट पूरी हो गई है। इसी तरह की और वर्कशीट के उत्तर के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।